हेलो एविवान स्वागत है आप सभी का सेकंड आई पील मुकाबले में मुकाबला है पीवी के एस बनाम डीसी है यह मुकाबला के लगा जाएगा चंदिकर एक रेनोएटेड नए स्टेडियम में एंड विन प्रेडिक्शन मुकाबले के लिए डेली कैपिटल अब याद करना थोड़ा सा मुश्किल है तो डबल एडर पर एटलीस फॉर्स वीकेंड पर मुस्ली एक ही गिम आएगा फिर होपफुली सेकंड वीकेंड तक वो भी हम सौट कर जाएंगे तो विन प्रेडिक्शन डेली कैपिल्स याद रखिए पहले पांच मैच्छे में इन्वेस्म बढ़ाएंगे स्मॉल लिग्स एक बड़ा गिवए एक लाका तो मिस्स मत करेगा और एक्सचेंज 22 पर अभी के अभी साइन अप करिए क्या मिलेगा आपको इतनी बड़ी-बड़ी गार्डी है आपको करना क्या है उनका जो है ग्रैंड लिग जॉइन करना है फॉर्टी से ग्रैंड लीग है और बेस्ट पार्ट क्या है सिर्फ 75,000 स्वाट्स तो कॉंपेटिशन बहुत ही कम है और इसली आप वहाँ पर जाके जीत सकते हैं अप्टू 25 टीम्स बना सकते हैं प्लस बोनिस के आश आप यूस कर सकते हैं इन वाइल जॉइनिंग ग्रैंड लीग टीम जो आपको मिल जाएगा अपन साइन अप तो अभी अभी जाके साइन अप कर लीजिए और जॉइन इस एड़ेट फैनल टीम्स अपडेट्स है सब कुछ आपको वही पर मिल जाएगा लिंक से इस वीडियो के डिस्क्रिप्शिन में क्लियर सणी वैदर फॉरा मुकाबला है यहां पर हमें देखने को मिलना चाहिए है पिच रिपोर्ट की बात की जाए तो ज्यादा क्रिकेट यहां नहीं के लगया है बट सर्याद मुस्ताकली ट्रोफी में हमने देखे है एवरेज 177 तो अच्छी काजी स्कोरिंग और ग्रीन पैच्चेस भी यहां पर छोड़े ग था क्योंकी थोड़े से अन्वेल थे तो पदा नहीं अब इनका स्टेट इस क्या है बट मुस्तली तो ठीक होने चाहिए अब तक एस फिजिकल इंजिरी कोई नहीं थी एंडिक नोकिये जाए रिचर्ट सिन दोनों लंबे अरसे के बाद आ रहे हैं तो लेट सी की फिट रह प्रप्सिम्रंट सिंग अतरवत तैडे लियम लिविंग्स्टिन जितेश शर्मा जो है वाइस कैप्टनिस टीम के सैम करन हर्शल पर तेल जो है नए अक्विजिशन इस साल राहूल चैर कगीज और अबाड़ा एं अश्टीप सेंग डेली की बात की जाए प्रित्वी शौ में से कोई खेलेगा है इस लॉट में अक्षर पटेल ललत यादव या कुमार कुछ शग्र जिन्हें अच्छे खासे पैसो में लिया गया था कुल्दी प्यादव मुकेश कुमार एंडिक नौक्य या जाय रिचर्ट सिन लास्ट में खलील एमद यहां पे खेल सकते हैं जो टॉप सेवन है डेली का वो हिसाब से अगर कोई सबसे सेव बैटर है इन टरम्स अव टेकिंग लेस रिस्क तो वो है शिकर दवन है काफी कम रिस्क लेके बैटिंग करते हैं इन कंपारिजन तु द अधर बैटर्ट बट मुविंग बॉल जो है अप्रंट के अलावा खास कुछ गेम्स हुए नहीं या पर तो दो तीन प्लेयर्स के लावा इन जो स्कॉर्ट में से कोई खेला नहीं है तो एक वेरियेबल वहां पर आपके लिए कम हो जाता है सूपर अटाइकिंग प्लेयर हैं मैच अच्छे हैं कि हैं लाइक्स टू टेकिट आउन टेकिट आउन राइक चीज़ याद रखिए अगर स्टार्टिंग में ग्रीन पिच पर थोड़ी मुवमेंट है तो इन्हें वहां पर ट्रबल हो सकती है एल्स इनके लिए जो गेम है टोटली सेट अप हो सकता है प्रप सिमरन सिंग थोड़ा ज्यादा ओवर एग्रेसिव क अतरवा तैडे बहुत ही इंप्रेसिव रहे लास्ट यर एक मैच में 55 वर्स डेली कैपिटल्स और ओवरॉल काफी स्टेबल है आप कहेंगे कि 1-7 1-6 में यहां पर काफी रिस्टेकिंग बैटर्स है यह थोड़ा सा कम रिस्क लेते हैं अबिलिटी हैं कि यह टू बैट इन आप बिलोर 20 का आवरिज 3 विकेट्स ले चुके हैं बट क्यूंकि यह बैट और बॉल दोनों से कॉंट्रिबूट करते हैं थोड़ा सा इने छोड़ना वह इसा आप से मुश्किल हो जाता है जिते शर्मा एक और बहुत ही अटैकिंग प्लेयर इस स्पेसिफिक टीम में चा आम करें ओवराल एक ठीक टाक प्लेयर फॉर्म इनका कुछ खास नहीं रहा है मैं पता है लास्ट कुछ समय से पर इनके साथ क्या होता है यह तीन से चार वर देते हैं बैटिंग भी कर लेते हैं तो खराब से खराब दिन पर भी 25-30 पॉइंट दे जाते हैं जो फैंटेसी क बोलिंग में कभी कबार काफी खराब कर जाते हैं और जब पिछ में से पकड़ नहीं मिलती वह जो पिछ जब आनीवन बाउंस नहीं देता तब इनके स्ट्रगल वहां पर थोड़े और बढ़ जाते हैं क्यूंकि बहुत ज्यादा प्रेडिक्टिपल हो जाते हैं वान स्लो कभी कबार पूरा चल जाएंगे कभी कबार विकेट से जाएंगे कगीज और अबाड़ा वापस इनके जो मैच अप से कुछ खास नहीं वर्स डेली तीन मैचेज में सिर्फ एक विकेट वाइल ओवर्स यह अच्छे कासे डालेंगें बट वापस किस तरीके का खेल के लिए है वही डिक्टेट करेगा सब कुछ इनके लिए एंड फाइनली यहां पर अर्श्टीप सेंग पावर प्ले प्लस डैट ओवर स्पेसर लास साल इनके लिए कुछ खास नहीं रहा है आप देख सकते हैं मैच अप कुछ खास नहीं नमबर कुछ खास नहीं छे मैच में इनके यॉकर्स बहुत ही ज्यादा शाप हैं इनको प्रॉब्लम का आती है ज्यादा यह कभी कबार वेरियेशन यूज नहीं करते हैं या एक्सपोज नहीं कर पाते हैं वहां पर इंवेस्मेंट लीड़ बोर्ट में जितने ज्यादा लीग्स जोइन करते हो उतनी आपकी र एक बहुत ही बेनिफिशल ओफर अब चलते हैं डेली कैपिटल की तरफ स्टार्टिंग दी अटाइक डेविड वर्नर कम रिस्क लेते हैं 25 मैचेज में एक हजार पांस एक 1105 रन्स एंड आवरेज यहां पर पचास का तो बहुत ही ज्यादा अच्छे नंबर्स इनके वर्स पंजाब और यह भी नहीं केल हैं मैच अप्स एंड फॉर्म नंबर्स सारे के सारे गुड प्रित्वी शौ लास्ट इर इनका कुछ खास नहीं रहा पंजाब की सामने भी आवरेज सिर्फ 23 की मैच अप्स थोड़े से अपन डाउन बट क्यूंकि डेली के बहुत सारे बोलर इसका फॉर्म कुछ खास नहीं है और अगर अप फ्रंट कुछ हैल्प नहीं रही तो यह करेंगे पूरी तरह से क्यापिटलाइब फिर चलते हैं मिचल मार्श की तरफ पांच मैचेज में सिर्फ 98 ट्रांज वर्स पंजाब आवरेज ऑफ जिस ट्वैट ही ले चुके हैं प पंत मेरे लिए सिर्फ एक ही चीज़ है जो रोकरी इने लेने से वह इनका फॉर्म है बहुत ही ज्यादा लंबे लेओफ के बाद आ रहे हैं कैसी फिट्निस है कैसा खेल रहे हैं सब देखना पूरी तरीके से बचा हुआ है अफ्कोस कीपिंग यही करेंगे most likely unless यह चाहें क कि ट्रिस्टन स्टाब्स या शेहोप को गलव्स देते हैं असे सेफटी प्रिकॉशन बट उसके लावा इलेक साइट पे इनका गेम बहुत ही ज्यादा स्ट्रॉंग ऑफसाइट पे अपना गेम है अच्छे तरीके से डेवलप कर चुके हैं रीसेंट जब तक इनकी वह इं क्रिस्टन स्टब्स एक और बहुत ही इंप्रेसिव खिलाड़ी इनके साथ क्या प्रॉब्लम है कि यह स्टाटिंग से एक के बाद एक शॉट्स के लिए चले जाते हैं इनका जो वह ड्राइव डिफेंसिव वाला गेम वह एक्जिस्ट ही नहीं एक्लीस मैंने तो नहीं दे कर सकते हैं तो definitely मेरी टीम में यह जगया पाएंगे ललेत यादफ काफी भरोसा दिखाती है डेली की टीम इन पर चार मैच में से दो विकेट्स मेरी टीम में तो यह जगया नहीं डून पाएंगे में भी आप जील में एक दो टीम में ट्राइक कर सकते हो रिमेंबर एक्सच सब कुछ यहीं बरेंगे आपके लिए आपको से जाना है खेलना है एंड प्रॉफिट कर रहा है तो आठ मैच में आठ विकेट्स ब्स पैसिफिक पंजाब टीम अफ्कोर्स रिस्क मीटर है यह काफी रिस्क लेकर डालते हैं बट जैसे मैं पंजाब की टीम जानी गई है कि कभी कभारी कोलाप्स कर जाती है मिडलोवर्स में और वहाँ पे ऐसे प्लेयर्स का रोल काफी बड़ा हो सकता है प्लस इनका जो रीसेंट फॉर्म है वो भी अच्छा रहा है मुकेश कुमार अफ्कोर्स अच्छा डाल में आफ लेट टीवेंटीव में हमने देखे हैं कि ज ज्यादा तर विकेट्स का चांस आपको मिलता नहीं है हैंस अभी के लिए टीम में नहीं एंडिक नौकिये अफ्कोर्स वेरी हाई क्वालिटी पेसर फॉर्म इनका थोड़ा सा पुराना बट उसके लावा तीन मैच में तीन विकेट्स वर्स पीबीकेस और अच्छा रोल निवा सकते हैं तो यह जरूर उसको एक्स्वाइट कर पाएंगे इस बात का ध्यान रखेगा क्यूंकि ऐसे टाइप के बोलर जो हमेशा विकेट्स के लोकाउट पे वो गुड लेंद पर डालते हैं जिस पे कभी कबार बैटर्स अपना विकेट्स दे जाते हैं तो यह हु अच्छा तो डेविड वॉनर विलिग इस लिप्स तो फेस करगी जुरबाड़ा उसके लावा शिकर दवन वसिस कूल दी प्यादव दो बार आउट हुए हैं यहां पे शिकर दवन उनके सामने तो और मैच अप अगें बाइट बी स्लाइटली कंसर निंग खलील एमत के सा जा पर यहां पर कीपिंग सेक्षिन में अभी के लिए जा रहा हैं जितेश शर्मा के लिए क्यों जा रहा हैं जितेश शर्मा और घुल और बता चुका हैं और रिशप पन के प्लेयर कार्ट के सेक्षिन में बैट इविड वॉनर एक Key choice जॉनी बेस्टो और पृतवी शॉय पिर चलते हैं हमारे bowling section की तरफ यहां पे होंगे key choice कुल दीप यादव उसके अलावा अज़दीप सिंग अगर पहले bowling करते हैं और मेरे लिए होंगे एंडरिक नो किये यहां पे key choice अब अगर कगीज और अबाड़ा पहले bowling करते हैं अब उनके साथ जा सकते हो and discuss करते हैं बाक यह टीम मेरा मतलब है पंजाब की टीम अच्छा का साथ चांस है कि कुल दीप यादव वहां पे विकेट्स ले जाए याद रखिए कि यहां पर 47 वाला जो लीग है बिलकुल जॉइन करें grand league leaderboard वाला टीम बिलकुल यहां पे आप लगाईए and free contest already खुल गया है तो ensure that you participate right away य उसके लावा कोई भी changes होंगे तो मैं आपको बता तूंगा on telegram अब चलते हैं हमारे आज के grand league options की तरह तो grand league options की बात की जाएं यहां पे होंगे low select dark horse pick में लिए पृती quality player and जैसे मैंने का हब पंजाब के bowlers का form कुछ खास नहीं तो वहां पे capitalize कर सकते हैं उसके बाद में लिए दूसरे pick harshal Patel अगर पहले bowling करते है राहूल चेहर अगर second bowling करते हैं हाइ सिलेक drop is bomb रिशब पंज किनकी बहुत ज्यादा लंबिट समय के बाद आ रहे हैं तो देखते हैं कैसा form रहता है इनका एन अश्टीप सिंग फॉर्म बेस्ट grand league captaincy, vice captaincy choices, batting first and bowling second, warner and kuldeep, batting second, bowling first, rabada and दोनों situations में Mitchell Marsh and Liam Livingstone अब देखते हैं कौन से players को आप grand league में rotate कर सकते हो और किस पेसे पे तो यह चलते हैं grand league rotations की तरफ we'll start with the keeping section of course यहाँ पर रिशब पंड वर्थ कंसिडरिंग ट्रिस्टन स्टाब्स अगर खेलते हैं पहले प्राइटिंग करते हैं कुछ टीम में definitely consider करेगा राइली रसो फी प्लेज एंड बैट्स फर्स अथर बताइडे जैसे मैंने का बहुत ही इंप्रेसिव है उसके अलावा बाकी पिक्स अप एंड डाउन मेरे असाब से सिकंदा राजा अगर खेलते हैं तो मेरे टीम में सीधर स्लॉटन हो जाएंगे वह किंकि बहुत ही कॉलिटी प्लेयर कगीज और अबाड़ा स्पेशली बोलिंग फर्स हर्शल पटेलिव बोलिंग फर्स नेतन एले सिफी प्लेज और बोलिंग फर्स जाय रिचर्ट सिन क्रिक्टो और ट्विटर और टेलिग्राम और शेयर जरूर करेगा है कॉंटेंट ताकि और लोग तक पहुच पाये थैंक यू सो मच पर तुनिग इन थैंक यू सो मच पर आल यू सपोर्ट